दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल ST Classes में। आइए देखते हैं आज के टॉपिक्स के बारे में। तो आज हम सबसे पहले दाब यानी Pressure के बारे में जानेंगे, उसके बाद हम वायुमंडलीय दाब यानी Atmospheric Pressure के बारे में समझेंगे, फिर हम पास्कल के नियम को जानेंगे और अंत में हम पास्कल के नियम पर आधारित कुछ यंत्र जैसे कि हाइड्रोलिक लिफ्ट, हाइड्रोलिक प्रेस और हाइड्रोलिक ब्रेक के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो दाब की बात करें तो किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। इस चित्र में हम देख सकते हैं कि एक दिए हुए क्षेत्र पर एक बल F कार्य कर रहा है। तो इस क्षेत्र पर कार्य करने वाला दाब इस बल के अनुक्रमानुपाती तथा इस क्षेत्र के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होगा। तो इस प्रकार से दाब का फॉर्मूला F अपॉन ए यानी बल बटे पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है, जहाँ पर बल पृष्ठ पर लंबवत कार्य कर रहा होता है। इस चित्र में हम देख सकते हैं कि एक क्षेत्र जिसका क्षेत्रफल एक मीटर स्क्वायर है, इस पर एक दस न्यूटन का बल कार्य कर रहा है। तो ऐसी स्थिति में इस क्षेत्र पर लगने वाला दाब दस न्यूटन बटे एक मीटर स्क्वायर होगा, यानी कि जो कि दस न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आएगा। दाब का मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, जिसे हम पास्कल भी कहते हैं, यानी एक newton per metre square equal to एक पास्कल होता है। दाब एक अदिश राशि यानी एक स्केलर क्वांटिटी होता है। तो आइए अब कुछ उदाहरण से दाब को समझने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों, लकड़ी या दीवार पर गाड़ने के लिए हम हमेशा पतली वाली नोक वाली कील का प्रयोग करते हैं, क्योंकि पतली नोक की कील दीवार में आसानी से घुस जाती है, जबकि यदि हम उस कील की नोक को मोटा रखेंगे तो वह दीवार में आसानी से नहीं जाएगी। इस कील की नोक को पतला रखने का कारण यह होता है कि पतली नोक का क्षेत्रफल कम होता है, जिससे कि हमें दाब अधिक प्राप्त होता है, और दाब अधिक होने के कारण पतली नोक की कील आसानी से दीवार के अंदर चली जाती है। वहीं मोटे नोक की कील का क्षेत्रफल अधिक होता है, जिससे कि हमें दाब कम प्राप्त होता है, और कम दाब के कारण यह मोटे नोक की कील दीवार में आसानी से अंदर नहीं जा पाती है। इसलिए हम हमेशा दीवार या लकड़ी में छेद करते समय पतली नोक की कील का ही प्रयोग करते हैं। तो आइए एक अन्य उदाहरण से दाब को समझते हैं। यदि हम किसी गुब्बारे पर एक पतली नोक की सुई को चुभोएं तो वह गुब्बारा फट जाता है, जबकि आप इस चित्र में देख सकते हैं कि एक गुब्बारे को बहुत सारी मोटी कील के ऊपर रखा गया है, जबकि यह गुब्बारा आसानी से नहीं फटता। इसका कारण यह है कि इस गुब्बारे का स्पर्श क्षेत्रफल इन कील के साथ अधिक होता है और क्षेत्रफल अधिक के होने के कारण दाब कम लगता है, जिसके कारण यह गुब्बारा आसानी से नहीं फटता। तो दाब के उदाहरण देखने के बाद आइए अब समझते हैं वायुमंडलीय दाब को। वायुमंडलीय दाब वह दाब होता है जिसे हमारे वायुमंडल द्वारा पृथ्वी की सतह पर स्थित प्रत्येक वस्तु पर लगाया जाता है।
वायुमंडलीय दाब का मात्रक बार होता है और एक बार बराबर ten the power five newton per metre square होता है। यदि हम पृथ्वी की सतह से ऊपर जाते हैं तो वायुमंडलीय दाब हमारा कम हो जाता है, यानी हम पृथ्वी से जैसे जैसे ऊपर जाते हैं हमारा वायुमंडलीय दाब कम होता जाता है। आइए अब इसके प्रभाव के बारे में समझते हैं। तो अगर हम बात करें कि पहाड़ों पर खाना बनाने में कठिनाई होती है, इसका कारण ये है कि पहाड़ों पर वायुमंडलीय दाब बहुत ही कम होता है, जिसके कारण खाने को पकने में अधिक समय लगता है। अतः पहाड़ पर रहने वाले लोगों को खाना बनाने में कठिनाई आती है। एक अन्य उदाहरण को देखें तो वायुयान में बैठे यात्री के जो फाउंटेन पेन होता है उससे स्याही स्वतः रिसने लगती है। उसका कारण भी वायुमंडलीय दाब ही है, क्योंकि वायुयान में वायुमंडलीय दाब बहुत ही कम हो जाता है, जिसके कारण से अगर फाउंटेन पेन रखा हुआ है यात्री तो उसमें से स्याही स्वतः ही रिसने लगती है। और वायुयान में बैठे व्यक्ति की नाक से खून निकलने की समस्या भी सामने आती है, जिसका कारण भी निम्न वायुमंडलीय दाब होता है। इसी प्रकार से अधिक ऊंचाई पर जाने पर वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण वायु की मात्रा भी कम हो जाती है, जिसका परिणाम यह होता है कि हमें ऊंचाई पर सांस लेने में दिक्कत होती है। यदि कभी आपने पहाड़ों की यात्रा की होगी तो आपने देखा होगा कि पहाड़ों पर सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होती है। इसका कारण भी निम्न वायुमंडलीय दाब ही होता है। वायुमंडलीय दाब के मापन की बात करें तो हम वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर की सहायता से मापते हैं। बैरोमीटर की सहायता से हम वायुमंडलीय दाब को मापने के साथ साथ मौसम संबंधी पूर्वानुमान भी लगा सकते हैं। तो आइए अब हम समझते हैं कि बैरोमीटर की सहायता से हम मौसम का पूर्वानुमान कैसे लगा सकते हैं। इस चित्र में हम एक बैरोमीटर देख सकते हैं। यदि बैरोमीटर का पाठ्यांक एकाएक नीचे गिरता है, यानी बहुत तेज़ी से नीचे गिरता है, तो आंधी आने की संभावना होगी। इसी प्रकार से यदि बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे नीचे गिरता है तो वर्षा होने की संभावना होगी। और यदि बैरोमीटर का पाठ्य पाठ्यांक धीरे धीरे ऊपर चढ़ता है तो दिन साफ रहने की संभावना होगी। इसे हम इस प्रकार से याद कर सकते हैं, जैसे कि आंधी हमारी एकाएक यानी अचानक आती है, उसी प्रकार से जब हमारा बैरोमीटर का पाठ्यांक भी एकाएक नीचे गिरता है तो आंधी आने की संभावना होगी। और जैसे वर्षा नीचे की ओर धीरे धीरे गिरती है, इसी प्रकार से जब बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे नीचे गिरता है तो वर्षा होने की संभावना होगी। तथा हम देखें कि जब सूर्य निकलता है तो दिन साफ हो जाता है और सूर्य हमारा धीरे धीरे ऊपर की ओर बढ़ता है। इसी प्रकार से बैरोमीटर का पाठ्यांक भी जब धीरे धीरे ऊपर की ओर बढ़ता है तो दिन साफ रहता है। तो कुछ इस प्रकार से बैरोमीटर के द्वारा लगाए गए पूर्वानुमान को हम लोग आसानी से याद कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं द्रव दाब से संबंधित पास्कल के नियम के बारे में। तो जिस प्रकार से वायुमंडल के कारण हमारी पृथ्वी पर सभी वस्तु पर वायुमंडलीय दाब कार्य करता है, उसी प्रकार से द्रव के भीतर सभी बिंदु पर द्रव दाब कार्य करता है। तो इस द्रव दाब के बारे में पास्कल ने अपने नियम में बताया। तो पास्कल ने अपने नियम में बताया कि यदि गुरुत्वीय प्रभाव को नगण्य माना जाए तो संतुलन की अवस्था में द्रव के भीतर प्रत्येक बिंदु पर कार्य करने वाला दबाव समान होगा।
तो आइए पास्कल के इस कथन को हम इस चित्र के माध्यम से समझते हैं। इस चित्र में एक ऐसी संरचना दी हुई है जिसका एक सेक्शन काफ़ी छोटा है और एक सेक्शन का क्षेत्रफल काफ़ी बड़ा है। तो पास्कल के नियम के कथनानुसार इस द्रव के भीतर हम किसी भी बिंदु पर यदि दाब की माप करेंगे तो वह समान होगा। अगर हम चाहे इस पतले सेक्शन के पास दाब का माप करें या फिर इस चौड़े सेक्शन के पास द्रव दाब का माप करेंगे, वह हर बिंदु पर समान ही आएगा। तो पास्कल का प्रथम नियम हमें यही बताता है। तो आइए अब पास्कल के नियम के द्वितीय कथन को समझते हैं। तो पास्कल ने बताया कि यदि किसी द्रव के भीतर किसी बिंदु पर बल आरोपित किया जाता है तो वह बल सभी दिशाओं में सभी समान परिमाण में संचरित कर दिया जाता है। तो आइए पास्कल के इस कथन को हम एक चित्र के माध्यम से समझते हैं। इस चित्र में एक मोटर कार का हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम को दिखाया गया है। जब इस पैडल के द्वारा हम ब्रेक लगाते हैं तो यहाँ से एक फोर्स अप्लाई किया जाता है। यह फोर्स इन चारों ही टायर पर समान मात्रा में बराबर लगाया जाता है। तो पास्कल का यह कथन हमें यही बताता है। पास्कल के नियम पर आधारित यंत्र की बात करें तो हाइड्रोलिक लिफ्ट, हाइड्रोलिक प्रेस और हाइड्रोलिक ब्रेक ये पास्कल के नियम पर आधारित यंत्र हैं। इन यंत्रों के बारे में हम अगली वीडियो में विस्तार से जानेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें और अगर आपको चैनल की कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, धन्यवाद।